दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल YOUR INTRADAY COACH में। दोस्तों इस बार फीवर कुछ लंबा खिंच गया, दो हफ्ते बाद मैं वीडियो बना पा रहा हूँ। अभी भी <clears throat> तबीयत लगता है पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है, कोई बात नहीं, लेकिन वीडियो बना सकता हूँ। चलिए देखते हैं कि मार्केट में कल कहाँ मोमेंटम हो सकता है और उसके पीछे लॉजिक क्या है। चार्ट के ऊपर चलते हैं। दोस्तों ये निफ्टी का चार्ट है। अगर आप बड़े ध्यान से देखें तो इस निफ्टी के चार्ट में आपको एक चीज़ समझ में आएगी कि मार्केट जो है वो लगातार लगातार मार्केट डाउन ट्रेंड में आ रहा है, लगातार मार्केट डाउन ट्रेंड में आ रहा है और अभी तक कहीं से भी कोई ऐसा सिग्नल नहीं मिला है कि मार्केट अप ट्रेंड में जा सकता है। खास तौर से निफ्टी का, निफ्टी लगातार वीक है BANKNIFTY के कंपैरिजन। तो आज भी मार्केट में थोड़ी देर रुकने के बाद मार्केट में एक मोमेंटम आया जो निफ्टी को नीचे ले गया, लेकिन जो मार्केट का एक रेंज है वो ये रेंज है, एक बड़ा रेंज है। मार्केट इसके नीचे गया, अगली ही कैंडल में इसी रेंज में वापस आ गया। तो कल के दिन हम कहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं? अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है, आप देख सकते हो जब मार्केट यहाँ पे गैप डाउन हुआ था, उसके बाद मार्केट फिर इस ट्रेंड लाइन के पास आया, उसके बाद मार्केट फिर ट्रेंड लाइन के पास आया, फिर ट्रेंड लाइन के पास आया और आज मार्केट ने यहाँ क्लोजिंग दी। अगर कल के दिन मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है और 17,417 लेवल के ऊपर निकलता है तो हम यहाँ पर बाई करके चल सकते हैं। जैसे कि अगर आप गौर करेंगे तो यहाँ पर आपको एक डब्लू पैटर्न दिख रहा हो, लेकिन ये डब्लू पैटर्न क्या हुआ, सस्टेन नहीं हुआ और मार्केट इसी को रिस्पेक्ट करके नीचे आ गया। अगर इसको थोड़ा और लॉन्ग वे में देखेंगे आप तो आपको ऐसा लगेगा कि यहाँ तक आया मार्केट, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया और अब मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर मार्केट में स्ट्रेंथ तभी आएगी जब मार्केट इस 17,417 के ऊपर आके रुकेगा, यानी इसकी क्लोजिंग 17,417 के ऊपर हो और एक्चुअल में स्ट्रेंथ आएगी 17,500 या 600 के ऊपर। यानी कि ये जो लाइन आप देख रहे हो ना, इसके ऊपर जब मार्केट निकलेगा तब मार्केट में एक स्टेबल स्ट्रेंथ आएगी। तो हम लोग यहाँ पर कल के लिए क्या कर सकते हैं? अभी तो हमें इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करना है। जब जब मार्केट इस ट्रेंड लाइन के पास आ रहा है, गिर जा रहा है, ट्रेंड लाइन के पास आ रहा है, गिर जा रहा है, तो हमको क्या करना है, या तो जो रिस्की ट्रेडर है वो इस ट्रेंड लाइन के ऊपर बाई कर सकते हैं, लेकिन जो रिस्की ट्रेडर नहीं है वो 17,417 का वेट कर सकते हैं। यानी कि आपको बाई करना है निफ्टी को, कहाँ पर बाई करेंगे? 17,417 के ऊपर बाई करेंगे। स्टॉप लॉस 35 पॉइंट का डालेंगे, लगभग लगभग 17,380 का स्टॉप लॉस आप डाल दे दिए, 380 का स्टॉप लॉस डालिए और जो टारगेट निकल कर आएगा वो आएगा 17,526। मतलब 417 के बाद जो हमारा अगला टारगेट है 17,526 और दूसरा टारगेट आएगा 17,602। इन दो टारगेट के लिए आप निफ्टी को बाई करके चल सकते हो। सेलिंग आपको कब करना है? जब आज का लो ब्रेक हो, आज का लो ब्रेक हो। आज का लो कितना है मैं आपको दिखा देता हूं। आज का लो है 17,260 के आसपास आज का लो है। तो आप 17,260 के बाद आप इसे सेल कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं निफ्टी को 17,260 के नीचे सेल कर सकते हो। स्टॉप लॉस डाल सकते हो 17,295 का और टारगेट जो आपको निकल के आएगा वो पहला टारगेट आएगा 17,194 का, दूसरा टारगेट आएगा 17,110 का। तो ये दो टारगेट के लिए आप निफ्टी को सेल करके चल सकते हो। हमारे इन LEVELS का ध्यान रखना, LEVELS मार्केट में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आप LEVELS के अकॉर्डिंग ट्रेड करना सीख गए तो डेली आप कुछ ना कुछ पैसा बनाओगे जरूर। सभी लोग अगर आप सुनेंगे ध्यान से तो सब लोग यही कहते हैं कि आपको आपके लेवल के अकॉर्डिंग ट्रेड करना चाहिए। क्यों? क्योंकि हर लेवल जो है मैं आपको जो देता हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। जैसे अगर हमने आपको ये लेवल दिया, ये सपोर्ट है, अब मार्केट ने क्या किया, इस सपोर्ट को ब्रेक कर दिया, तो मार्केट नेक्स्ट लेवल तक आया, नेक्स्ट लेवल से फिर बाइंग आई, मार्केट इसी लेवल तक गया, यहाँ से फिर सेलिंग आई, इस लेवल तक गया, यहाँ से फिर बाइंग आई, यहाँ तक गया, यहाँ से फिर सेलिंग आई, इस लेवल तक गया। तो लेवल बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आप लेवल के अकॉर्डिंग ट्रेड करना सीख जाएंगे तो आप अच्छा पैसा इस मार्केट से बना सकते हैं। चलिए BANKNIFTY की बात कर लेते हैं। अगर आप निफ्टी बैंक की बात करें तो निफ्टी बैंक में आप गौर करिए, आज मार्केट, आज मार्केट ये ओपन हुआ, पहली कैंडल आपको दिखा दूं मैं, 9:15 की कैंडल कौन सी वाली है, ये हमारी 9:15 की कैंडल है, ये 9:15 की हमारी पहली कैंडल है। मार्केट जहां खुला ये देखिए, जब मार्केट एक रेंज में दो तीन घंटे बिता देता है, उसके बाद जो मूवमेंट आता है वो तगड़ा मूवमेंट आता है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक तगड़ा मूवमेंट आया, हालांकि उसी कैंडल में दूसरी कैंडल में उसने उस मूवमेंट को कवर भी कर लिया, लेकिन ये मूवमेंट डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का है। तो अगर आप इस तरह के मूवमेंट कैच करना चाहते हैं तो आपको वेट करना होगा कि मार्केट टाइम पास कहाँ पर कर रहा है, कहाँ पर टाइम बिता रहा है। जितना ज़्यादा टाइम वो एक रेंज में बिताएगा, उस रेंज के बाद मार्केट में मूवमेंट बड़ा आता है। क्यों आता है ये भी हम बता दें। मान लीजिए किसी व्यक्ति ने यहाँ बाई किया है, वो वेट कर रहा है ऊपर जाने का, मार्केट इसी लेवल पे आया, तो जहाँ पर बाई किया होगा उसी के नीचे तो स्टॉप लॉस लगाया होगा उसने। तो जितने लोगों ने यहाँ पर बाइंग की होगी, कहाँ पर यहाँ पर बाइंग क्यों की होगी, क्योंकि मार्केट क्या था, पहले इस रेंज में था, इस रेंज को इसने ब्रेक कर दिया। जब ब्रेक करेगा तो बाई की जाएगा, जब बाई करेंगे तो स्टॉप लॉस इसके नीचे कहीं लगेगा, तो यहाँ कहीं पे स्टॉप लॉस लगा होगा। तो इतने सारे लोगों का स्टॉप लॉस जैसे ही क्रैक हुआ, मार्केट धड़ाम से नीचे आ गया। तो ये होता है रेंज का ब्रेक। ऐसी मार्केट जब ऊपर की तरफ रेंज को ब्रेक करता है तो लोगों ने, जिन लोगों, जो लोग सेलर होंगे, क्योंकि मार्केट में सेम टाइम पे बायर भी होते हैं सेलर भी होते हैं, फर्क केवल इतना होता है कौन मार्केट को डोमिनेट कर रहा है। बायर मार्केट को डोमिनेट करेंगे तो ऊपर ले जाएंगे, सेलर डोमिनेट करेंगे तो नीचे ले जाएंगे। तो मार्केट को कौन डोमिनेट, तो अगर मार्केट को नीचे जाना है या मार्केट में सेलर हावी है तो क्या करेंगे, मार्केट में ये जो बायर है इनका स्टॉप लॉस हिट होगा तो मार्केट तेजी से नीचे आएगा। ऐसे ही जो लोग सेलर हैं अगर उनका स्टॉप लॉस हिट होता है तो मार्केट तेजी से ऊपर की तरफ जाता है। तो इस चीज को आप समझिए। फिलहाल कल के लिए क्या स्थिति है, मार्केट जिस रेंज में आज पूरा दिन बिताया है उसी रेंज में उसने आके क्लोजिंग दी, यानी कि कल के लिए हमारे लिए ये रेंज महत्वपूर्ण हुई, यानी 220 से लेके तीन सौ पंचानवे तक। कल मार्केट अगर इस रेंज को ब्रेक करता है तो आप समझिए ये जो कल का हाई है ये भी ब्रेक हो जाएगा। ये जो कल का हाई है जहां पर मार्केट ओपन हुआ था ये भी ब्रेक हो जाएगा। फिर मार्केट के पास अगला लेवल आएगा चालीस हज़ार पाँच सौ बयासी का, उसके बाद अगला लेवल आएगा चालीस हज़ार सात सौ अस्सी का। तो आप बाई कहाँ कर सकते हो BANKNIFTY को, आप बाई कर सकते हो तीन सौ पंचानवे के ऊपर, <coughs> यानी कि फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड पे बाई करोगे। एसएल कहाँ लगाओगे, फोर्टी थाउजेंड थ्री ट्वेंटी का स्टॉप लॉस रहेगा और टारगेट जो निकल के आएगा वो पहला टारगेट आएगा चालीस हज़ार पाँच सौ बयासी का और दूसरा टारगेट आएगा चालीस हज़ार छः सौ पचास का, तीसरा टारगेट आएगा चालीस हज़ार सात सौ अस्सी का। इन तीन टारगेट के लिए आप BANKNIFTY को कल के दिन बाई कर सकते हो। सेल कहाँ करेंगे हम, चालीस हज़ार दो सौ बीस का लेवल जैसे ही तोड़ेगा हम सेल कर देंगे। सेल कहाँ करेंगे, चालीस हज़ार दो सौ बीस पे हम इसे सेल करेंगे। स्टॉप लॉस डालेंगे चालीस हज़ार तीन सौ का और जो टारगेट निकल के आएगा वो पहला टारगेट आएगा जो आज का लो था, आज का लो है चालीस हज़ार जीरो साठ का, आप पहला टारगेट आप ले सकते हो। अब देखिए मैं आपको लंबा टारगेट दे रहा हूँ, लगभग लगभग डेढ़ सौ एक सौ अस्सी पॉइंट का टारगेट है। दूसरा टारगेट आ जाएगा आपका उनतालीस हज़ार नौ सौ। तो इन टारगेट के लिए आप BANKNIFTY को कल सेल कर सकते हो, इन टारगेट के लिए आप बाई कर सकते हो। तो दोस्तों इस बार वीडियो बनाने में थोड़ा डिले हुआ, तबीयत ख़राब थी, कोशिश करेंगे कि आगे आपको लगातार वीडियो मिले। इसी के साथ वीडियो <laughs> समाप्त करता हूँ, धन्यवाद।